जहीं दोस्तों क्या हाल है तो मैंने अलग-अलग टाइप की वीडियो दी हुए आपको ये फोन्स की टाइप सी ये फोन्स की हेड़ फोन्स की 2000 से ऊपर के अभी शेत्र सोगा है कभी एंग दिसेजन लीजी और बिसेंग सब्सक्राइब कर消ुकर कर दीजिए कि करके करके करते हैं को कैंब्ल को समझा पौन कि इसमें क्या कैसे मिलता है जैसे यह सब बोट एर डॉप 181 जब इसकी करते हैं बोक्स के अंदर आपको टाइप टाइप सी केवल मिल जाएगा साथ में टू पेर ओफ एर टीप्स और ये रहे बाहर निकालने के बाद दोनो टी डबलू एस इसकी प्राइज की बात करें तो प्राइज सिक्टीन हंडर्ड रूपीज 10 mm driver के साथ आता है और भी कुछ जरूरी specification आपके सामने है इसको जब पहली बार बाहर निकालते हैं तो ये काफी small सा है shiny design के साथ आता है तो definitely इस पे scratch पढ़ेंगे time बीतने के साथ साथ बात करें इसके experience की normally board के ठीक निकल जाते है इसकी बात करें तो comfortable है lightweight भी feel करते हैं बाह volume आप डाउन नहीं कर सकते इससे बीस्ट मोड भी मिलता है प्रस करके रखते continuous और इसको मैंने चेक किया gaming या फिटाइपिंग होगा रहा है कि टाइम हाँ लेटनसी इंप्रूव हो जाती है तो जो लोग गेमिंग करते प्रो लेवर के उनके लिए तो वायर वाला recommended रहता है और यह ओडियो क्वाल्टी है बोट के टीडेवल से 12345678910 और रिव्यू की बात करें तो टैन मिलीमीटर का ड्राइवर है और बोट मगारे के प्रोट में नोडिस किया बेस काफी रिच होता है लाउडनेस भी काफी अच्छी है ट्रेवल एंस्ट्रूमें सेफरेशन अब बोलूँगा मैं तो मुझे ठीक लगा बेस्ट नहीं लगा बेस्ट पर भी चलते हैं लेकिन अगर इसकी प्रोट के फिनिशिंग या क्वाल्टी अच्छी होती ना तो रिकमेंडेशन में असाने से जाता सस्ता साब चीप सा फील होता है यह पता नहीं क्यों बोट ने ऐसा 500 रुपीज का मिला यह बोक्स के अंदर आपको टाइप A to type C केबल मिलेगा यहां यहां मिलेंगे नहीं क्यूंकि इसको अगर आप देखोगे यह यह वाले डिजाइन नहीं है यह विदावट यह तो मैजोटी आफ लोगों को यह पसंद आते लेकिन कुछ यूजर ऐसे होत आप और वॉल्यूम डाउन भी कर सकते हैं और म्यूजिक क्वालिटी में कुछ ऐसा होता अगर इसको थोड़ा सा ज्यादा वॉल्यूम पर सुनो क्यूंकि यह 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 तक मैच करती है बोट के साउन क्वालिटी से अच्छी लाउडनेस है बेस काफी अच्छा है और कंस है इसका 1700 अब 1700 के साब से इससे बैटर मेरे पास दो प्रोड़ेक्ट है अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं लेकिन हाँ जिसको यह टिप्स वाले डिजाइन नहीं पसंद या फिर बैटरी बैकप चाहिए उनके लिए अच्छा उप्शन हो सकता है बस प्राइज आई फ्लिप कार्ड पर यह नया दिखा इसका नाम है ट्रूक बड्स वाइब और मैं पहली बार ट्रूक का मतलब यह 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 बड़ ट्राई कर रहा हूं प्राइज ऐसे 1700 था लेकिन ओफर बगएर चल रहा था तो 1500 का मिली है मुझे तो अगर बोक्स को खोलते हैं इसके अंदर आपको एक टाइप टाइप सी केबल मिलता है और केस के ऊपर का जो यह लिड ओपन होती यह थोड़ा ट्रांस्पेरेंट है एंड साथ में एक छोटा सा डिजिटल डिस्प्ले लगा हुए यह दिखाता है पूरा चार्जिंग केस में कितनी बैटरी और बची है और साथ में बट्स को अगर आप इसके अंदर निकाल के दुबारा लगाते हो लेफ्ट और राइट की चार्जिंग को भी शोगरता है वैसे इसका डिजाइन इंट्रेस्टिंग और कूल सा लग रहा है लेकिन देखा मैंने इसकी जो क्वाल्टी है मतलब बिल्ड क्वाल्टी वह अच् साथ आता अभी और आघा करता हूं तो यह अलग अलग मोड में क्या करता है ट्रेबल बेस को कम ज्यादा करता रहता है experience की बात करें बैस सूपर बेस से बहुत loud है और bass boost mode वगार अगर enable कर दो तो ऐसा लगता है बहुत जादा bass हो गया हो जादा देर तक नहीं हो bass आप feel करना चाहेंगे definitely और जैसे मैंने का loudness काफी है वो तो चलो अच्छी बात है लेकिन जाओ bass बहुत जादा है न उसकी वैसे क्या होता है जैसे movie देखते है या जो treble है instrument separation वो कम feel होता है चोटी-चोटी जो sound instrument होते है उसकी जो clarity है वो कम देखने को मिलती है जैसे मैंने का मैं पहले बाट टेस्ट कर रहा था product का build quality काफी अच्छा लगा और अगर कोई ऐसा है जिसको bass को जादा ही पसंद है और उसे फरक नहीं पड़ता चोटी-चोटे instrument वगारा इतना ज्यादा ध्यान नहीं देता बस loudness बेस ही देखना है और बैटरी बैकप जिसको ज्यादा देखना है 48 hours ब्रैंड क्लीम कर रहा है कितना भी कम मिलेगा बहुत ज्यादा मिलेगा वही सबसे ज़्यादा इस ही किया 48 hours तो उनको target कर सकता है यह इसकी भी calling quality आपक पे perfectly काम करता है अब इसमें mode मिलता एंसी mode transparent mode हलका सा काम करते हुँ दिखेगा बढ़ा ब्रैंड ने इस रेट में एंसी फीचर ट्राई किया वह अच्छी बार था लेकिन इसको किसी महंगे एंसी वाले टी रबनेव से compare मत करिएगा बाकि जो requirement मैं बताई उस आप से आप सो box नहीं है लेकिन मैंने काफी पहले एक वीडियो दिया था वहां से clip दिखा दूँगा यह oppo enco birds है अब बात करें इनके output की अगर बात करें realme tech life birds 200 की तो उसकी specification यह है और oppo enco birds की total specification यह है realme का अभी price है 1500 ओपो का अभी pricing है 1700 and definitely दोनों में gesture support मिल जाएगा और साथ में इन दोनों में आप volume up-down कर सकते हो continuous प्रेस करके और बाकी gesture detail भी आपके सामने शोग हो रहा होगा calling quality के लिए बात करें तो और यहां पर भी audio और यह ओपो से तो यहां पर अभी अंदा चला जाए करते हैं जहां noise बहुत ज्यादा होता है आवाज बहुत ज्यादा होती शोर बहुत ज्यादा होता है so definitely आपको किसी भी बट्स के साथ उतना अच्छा experience नहीं मिलेगा लेकिन room में घर में ओफिस में इसली सब के सबसे आप बात कर सकते हो और audio quality की बात करें तो realme में app support मिलता है ओपो के साथ भी मिलता है और यहां से आप चीज़ों को कस्टमाइज कर सकते हैं बाकि में equalizer set करने के लिए जोन से music player आप play कर रहे हो वहां पे set करना पड़ेगा लेकिन app support है तो update वगरा भी आ जाते है बट यहां पर ओपो realme में पता क्या फरक है ओपो आता है काफी balance sound क के साथ एक अच्छा bass मिलेगा आपको treble vocals instrument separation सब काफी balance होके बाहर आता है जो लोग music lover है अलग-अलग earphones TW करते है उन्हें पसंद आने वाला है विकोज इसमें वो हर चीज को काफी balance किया है ओपो ने realme में क्या है similar सा चीज उठाओ loudness को बढ़ा दो bass को बहुत ज्यादा बढ पसंद है वहाँ पर realme वाला आपको पसंद आएगा लेकिन हाँ battery backup इनका ज्यादा नहीं है जैसे oppo 24 hours claim करता है realme 28 hours claim करता है तो यहाँ पर oppo realme काफी अच्छा sound experience देंगे आपको बस bass loudness और ज्यादा पसंद है तो realme otherwise balance के लिए oppo better है तो यह थोड़ा requirement के साब से देखिए पहला यह कि भाई यह budget TWS है तो आपको किसी तरह से high res audio का support नहीं मिलेगा किसी में दूसरा दो device से आप एक TWS को एक साथ connect नहीं कर सकते और तीसरा अगर music सुनते हुए आप किसी भी TWS को remove करते है रिमूव करने पे play pause feature नहीं मिलेगा वैसे इस rate में अगर यह feature किसी TWS में आत